आज मैं किसान आंदोलन में गया तो मैंने ये जो किसान आंदोलन से मुझे भेंट मिली है, मैंने पहना हुआ, ये हमारी एकता की निशानी है, क्योंकि आज वहां बहुजन एकता दिवस मनाया गया, वहां मनाया गया संविधान सुरक्षा दिवस। तो मैंने वहां भी अपनी बात रखी कि जब संविधान आप पढ़ा ही नहीं है देश ने तो संविधान चलेगा कैसे? संविधान भारत का आधार है, सब चीजें संविधान से चलती हैं। उसी संविधान को खत्म करने का प्रयास आरएसएस और भाजपा के लोग कर रहे हैं। तो मैं पंचायत चुनाव में उत्तर प्रदेश के अंदर सुरक्षा कवच तैयार कर रहा हूं, बहुजनों की सुरक्षा के लिए, वंचित वर्ग की सुरक्षा के लिए। जो वंचित है वो बहुजन है। तो मैं वो सुरक्षा कवच तैयार कर रहा हूं क्योंकि हर जगह पे, क्योंकि उत्तर प्रदेश के किसी भी कोने में अन्याय अत्याचार खत्म नहीं हो रहा है, जुल्म जाति खत्म नहीं हो रही है, परेशानियां खत्म नहीं हो रही हैं, अधिकार नहीं मिल रहे हैं। तो अकेला चंद्रशेखर कहां कहां जाएगा? मैं चुनाव के बाद तो आपके बीच आ सकता हूं, आप जहां भी बुलाएंगे। मैं तो खुद साइकिल यात्रा पे निकलूंगा, गांव-गांव जाके लोगों के अंदर राजनीतिक चेतना बहुजन समाज के अंदर जगाने का काम करूं, जो विश्वास वो खो बैठे हैं। मैं तो आज गौरवान्वित हूं कि दोबारा से हमने मूवमेंट तैयार कर ली है, उस मूवमेंट ने रफ्तार भी पकड़ ली। आज लाखों चंद्रशेखर तैयार हो गए हैं। हम लोग बाबा साहब अंबेडकर और कांशीराम साहब तो तैयार नहीं कर सकते, लेकिन हमने बहुजन मूवमेंट के बहुत सारे योद्धा तैयार कर दिए हैं जो पूरे देश में। मैं धन्यवाद देता हूं भीम आर्मी की पूरी कमेटी का, भीम आर्मी की राष्ट्रीय कमेटी का, आजाद समाज पार्टी कार्यकर्ता पदाधिकारियों का, कि आज हमारे लोगों को जब अन्याय अत्याचार होता, जब क्योंकि सरकार हमारी नहीं है। कांशीराम साहब कहते थे कि सत्ता पाने के लिए संघर्ष करना पड़ेगा, और जिस कौम को मुफ्त में खाने की आदत पड़ जाती है वो कभी क्रांति नहीं कर सकता, और जो क्रांति नहीं कर सकता वो कभी वो परिवर्तन नहीं कर सकता। और जो समाज शासक नहीं होगा, जो समाज शासक वर्ग नहीं बनेगा, उसकी बहन बेटे पर अत्याचार होंगे, उनके साथ जुल्म जाती होगी, उनको अधिकार नहीं मिलेंगे, उनको न्याय नहीं मिलेगा। तो इसलिए आज ऐतिहासिक दिन में गौरवान्वित तो हूं कि हमने लाखों की संख्या में देश के अंदर लड़ने वाले लोग, संघर्ष करने वाले लोग, बलिदानी लोग, ईमानदार लोग, मूवमेंट के लोग तैयार कर दिए हैं। इसका तो मुझे गर्व है। लेकिन इससे आगे बढ़ के भी मेरा आपसे अनुरोध है कि ये पंचायत चुनाव राजनीतिक शक्ति देगा उत्तर प्रदेश के अंदर। ये पंचायत चुनाव हमारी भागीदारी सुनिश्चित करेगा, ये पंचायत चुनाव हमें बल देगा। तो आप सब लोग जो हैं मेरी गैर मौजूदगी में खुद चंद्रशेखर बन के चुनाव को लड़ने का और लड़ाने का काम करें। मैं अब राजनीतिक शक्ति चाहता हूं परिवर्तन के लिए, आपके जीवन के बदलाव के लिए, आपकी परेशानियों को खत्म करने के लिए, नौजवानों के लिए रोजगार के लिए, मा, मा, माताओं बहनों की सुरक्षा के लिए, उनके अधिकारों के लिए, वंचित वर्ग के अधिकारों के लिए। मैं आज आपसे ये अपना अधिकार मांग रहा हूं। मैं, हम लोगों ने संघर्ष किया, मैं अपने कार्यकर्ताओं से अपनी ये जिम्मेदारी मांग रहा हूं कि ये पैसे के दम पे जो लोग हमें खरीद लेते थे, आज उनको मुंह तोड़ जवाब देने का समय आ गया है। आज गरीबों की पार्टी जो आजाद समाज पार्टी वो तैयार हो गई है, उसमें लीडरशिप तैयार हो गई है। अभी जब जिला पंचायत के मेंबर आपके जीत के आएंगे, सुरक्षा कवच बनेंगे। भीम आर्मी और आजाद समाज पार्टी के लोग समाज की सुरक्षा करेंगे, तो इनको ज्यादा से ज्यादा मजबूती जिता के भेजें। ये मेरा अनुरोध है आपसे सब लोगों से। और आने वाले जो इसके बाद जो फेस है कल के बाद, उसके लिए भी तैयारी कर लें, संघर्ष करें, लोगों के बीच जाएं, अपनी पार्टी का मैनिफेस्टो रखें, अपनी विचारधारा की बात करें, भाईचारा कायम करें। और मुझे मुझे आशा अनुरोध है कि आप ये करके जो है मुझे ताकत देंगे, जैसे आपने हमेशा दी, चाहे टाइम्स का मामला हो, चाहे दो अप्रैल का आंदोलन हो, चाहे जब दिल्ली में गुरुघर तोड़ा वो आंदोलन हो, चाहे C N P R N R C का आंदोलन हो, तो आप आप संघर्ष को बताइए जाके जनता के बीच में, वो लोग आपको सहयोग करेंगे। और जो अंतिम बात, जैसा मैंने कहा कि ये ऐतिहासिक है, क्योंकि मैंने कभी आपसे नहीं कहा, मान्यवर काशीराम साहब कहते थे कि मूवमेंट जो है वो अपने कंधों पे चलती है, जिंदा लोग, मुर्दा लोग मिशन नहीं चलाते, जिंदा लोग रुकने नहीं देते। मूवमेंट अपने सहारे पे चलती है। अगर आप किसी दूसरे का सहारा लोगे तो उसके सहारे पे काम भी करना पड़ेगा। तो आजाद समाज पार्टी का अकाउंट भी तैयार हो गया है। अब मैं पे बैक टू सोसाइटी की मांग आपसे करता हूं कि अपनी मेहनत का पैसा जो है आप दो रुपए, चार रुपए, दस रुपए, बीस रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए, पांच सौ रुपए, हजार रुपए, जो आप मदद करना चाहते हो, मैं एक या दो दिन में वो अकाउंट नंबर आपको दूंगा, क्योंकि अब हम हम मैदान में उतर चुके हैं। पैसे वालों के खिलाफ, उन 10 परसेंट अमीरों के खिलाफ, इन 90 परसेंट गरीबों का नेतृत्व करने के लिए, इनको उनके अधिकार देने के लिए हम लोग मैदान में आ गए। तो मैं आठ हजार, मोदी जी तो आठ हजार करोड़ का जहाज लेके चलते हैं, लेकिन हमें अपनी मूवमेंट जो है ना, वो सिद्धांतिक मूवमेंट किसी के सहारे सहारे पे नहीं, आपकी मदद से चलानी है। आपकी ईमानदारी का, मेहनत का जो पैसा है वो पे बैक टू सोसाइटी। बाबा साहब का जन्म दिवस है, बाबा साहब कहते थे कि भाई अपनी कमाई का 20 परसेंट पैसा जो है आप मूवमेंट पे खर्च करें। तो ये आपकी संघर्ष की मूवमेंट जो चल रही है, ईमानदारी की मूवमेंट जो चल रही है, मैं अकाउंट नंबर दूंगा और मैं मांग करता हूं आपसे कि भाई आप लोग मदद करें, क्योंकि अब कोई रास्ता नहीं बचा है। अब तो यही एक रास्ता है कि आपकी मदद से मूवमेंट चले और जिससे कि सत्ता में बैठे लोगों को सत्ता से हटाया जाए और आपकी सत्ता लाई जाए। तो मैं अपने अधिकारी कर्मचारियों से, अपने बिजनेसमैन जो लोग अपने जो नौजवान लोग हैं, अपने जो मेहनती लोग हैं, गरीब वर्ग के जो लोग हैं, उनसे कहूँगा कि भाई ये आपके लिए है मूवमेंट, ये अमीरों की मूवमेंट नहीं है, ये गरीबों की मूवमेंट है, ये परिवर्तन की मूवमेंट है, ये स्वाभिमान सम्मान की लड़ाई है। अगर आप ये मानते हैं कि हमारा काम जो है वो उत्तम है, हम लोग मेहनत कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, हम लोग न्याय दिलाने का काम कर रहे हैं और हम लोग परिवर्तन की लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं, तो आप इस मूवमेंट में मदद करें। मैं एक या दो दिन बाद जो है एक वीडियो या एक पोस्ट के जरिए अकाउंट नंबर रिलीज करूंगा और मैं अब, अब इस लड़ाई को मैदान में आकर लड़ना चाहता हूं, क्योंकि मैं बस आपको याद दिला रहा हूं कि ईवीएम हो या कोई भी मुद्दा हो, कोई दूसरा नहीं लड़ रहा है। वो तो सिर्फ चुनाव के बीच आपके बीच वोट मांगने आते हैं, ना आपके खिलाफ होने वाले जुर्म जाति के खिलाफ लड़ते हैं, ना आपको न्याय दिलाने के लिए लड़ते हैं, ना ही आपके मुद्दों पर लड़ते हैं। तो अब इस मूवमेंट को चलाने के लिए मुझे आपकी आर्थिक रूप से मदद की जरूरत है। ये मैंने आपसे कभी नहीं कहा, लेकिन क्योंकि आज मैं महसूस करता हूं उसकी जरूरत है, वो तमाम तरह के संसाधन तैयार करने के लिए जिससे कि इन षड्यंत्रकारी, विभाजनकारी आरएसएस और बीजेपी के खिलाफ जो है मूवमेंट तैयार हो सके। तो मैं बहुत जल्द रिलीज करूंगा। मैं ये बात आपको इसलिए आज पे बैक टू सोसाइटी की बात कर रहा हूं क्योंकि बाबा साहब अंबेडकर की बात थी और मैं इसे दूसरों के सहारे पर नहीं चलाना चाहता, क्योंकि मैं सिद्धांत समझौता नहीं कर सकता हूं, इसलिए आपसे अपील कर रहा हूं। और अब अपनी मेहनत की कमाई से जो पैसा देंगे वो ईमानदारी का पैसा इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए काम आएगा। वो बहुत सारे गरीबों की जिंदगी बदल देगा। जब ये मूवमेंट राजनीतिक शक्ति प्राप्त करेगी तो परिवर्तन होगा वंचित वर्ग के लोगों के लिए। उसका मैनिफेस्टो हमने तैयार कर लिया है कि जब हम सरकार में आएंगे तो किस तरह से नौजवानों को रोजगार देंगे, माताओं बहनों को घर पे रोजगार देंगे, बहनों के लिए और उन लोगों के लिए जो वंचित वर्ग के लोग जो पढ़ना चाहते हैं उनके लिए मुफ्त शिक्षा की व्यवस्था करेंगे, उनके आगे बढ़ने के रास्ते खोलेंगे, उनको विदेश में पढ़ने भेजने के लिए काम करेंगे। और जो बहुत सारी बातें जो हमने 21-22 प्रतिज्ञाएं अपनी रखी हैं जो उसमें उन सब मुद्दों पर काम करेंगे। तो जैसा मैंने कहा कि ये चुनाव, पंचायत चुनाव अब आपके स्वाभिमान सम्मान की लड़ाई हो गया उत्तर प्रदेश के अंदर। ये भाजपा के लोग षड्यंत्र करेंगे, पुलिस का दुरुपयोग करेंगे, आपको हिम्मत से काम लेना है, ज्यादा कांटे पैरों में नहीं चुभाने, आगे बढ़ने के रास्ते आसान करने हैं। तो वोट का जो प्रयोग है, जनता के बीच जाके वोट की वैल्यू लोगों को समझानी है और वोट से निर्मा-, निर्माण और वोट का परिणाम भी जो है लोगों को समझाना है। अगर राजनीतिक शक्ति आपके खे-, खाते, आपके हिस्से में आती है तभी परिवर्तन होगा। तो मैं धन्यवाद देता हूं बाबा साहब को कि आप थे तो हम हैं। आपने शोषित वर्ग में एक नई ऊर्जा दी, आपने संविधान बना के हमें हक अधिकार दिए, लड़ने का रास्ता दिया।
और मैं ये भी कहना चाहता हूं कि बाबा साहब अंबेडकर की जयंती फूल चढ़ा के नहीं आगे बढ़ेगी, उनका उनका मिशन नहीं आगे बढ़ेगा, माला चढ़ाने से इससे नहीं आगे बढ़ेगा, उनके विचारों पर चलना पड़ेगा। उनका जो सपना था, वो कहते थे पॉलिटिक्स द मास्टर की, उसको लेना पड़ेगा उस चाबी को अपने हाथ में, क्योंकि ये दूसरी सरकार है तो आपके जीवन में परिवर्तन नहीं करेगी। अगर करना चाहती तो कर देती, इकहत्तर साल हो गए लोकतंत्र को। तो आपको तीसरी शक्ति का निर्माण करना पड़ेगा, अपने सिद्धांतों की मूवमेंट को आगे बढ़ाना पड़ेगा, वंचित वर्ग के लोगों के लिए रास्ते खोलने पड़ेंगे। तो आज मैंने देखा कि बड़े पैमाने पर देश के अंदर बाबा साहब अंबेडकर की जयंती मन रही है, नारेबाजी हो रही है, लेकिन इससे जो है बाबा साहब का सपना पूरा नहीं होगा। बाबा साहब का सपना तो वो जो सपना देखते थे, बहुजन राज का सपना, वंचित वर्ग के लोगों के जैसे जिसके लिए उन्होंने कहा भी कि आज मैंने रानी का पेट काट दिया है, आज के बाद राजा जो है बैलेट बॉक्स से तैयार होगा, आपकी वोट से तैयार होगा। उनको विश्वास था कि ये वंचित वर्ग के लोग एकजुट होके, दलित, पिछड़े, आदिवासी, अन्य धार्मिक अल्पसंख्यक, मुस्लिम, सिख, बौद्धिस्ट, पारसी, जैन, ये सब लोग इकट्ठे होके राजनीतिक सत्ता अपने हाथ में लेंगे और जब सत्ता इनके हाथ में आएगी तो अपने जीवन में परिवर्तन करेंगे। तो मैं अपने संघर्ष के का अधिकार जो आपसे मांग रहा हूं कि मुझे राजनीतिक शक्ति दें अब वंचित वर्ग के लोगों के जीवन में परिवर्तन के लिए, क्योंकि आपने देखा कि आंदोलन तो किसान भाइयों का भी चल रहा है, लेकिन वो सफल तो नहीं हो पा रहा। चार से पांच महीने हो गए हैं, चार सौ ज्यादा लोगों को शहादतें दे दी, लेकिन ये ये सरकार जो है, ये तानाशाही सरकार टस से मस नहीं हो रही है। तो आंदोलन के साथ सत्ता की तरफ भी बढ़ना है, सत्ता भी जो है लेनी पड़ेगी अपने हाथ में। तो नौजवान नेताओं से मेरा अपील है, अपने जो नौजवान कार्यकर्ता पदाधिकारी, आप हमारे नेता हैं, आप हमारे चेहरे हैं, वहां समाज की आवाज, तो इस आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए मदद करें, आर्थिक रूप से भी और संघर्ष से भी। तो मेरी बहुत बहुत मंगल कामनाएं। हम अपने महापुरुषों के अधूरे सपने को, बाबा साहब अंबेडकर के सपने को, डॉक्टर फरीदी के सपने को, राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले के सपने को, बाबू जगदेव प्रसाद जननायक कर्पूरी ठाकुर के सपने को, प्यारे लाल यादव, संत गाडगे जी महाराज, नारायणा गुरु, पेरियार रामानायकर स्वामी, मान्यवर दीना भाना वाल्मीकि साहब, बाबू जगजीवन राम और मान्यवर काशीराम साहब के सपने को पूरा करने के लिए भारत के शहीद हैं जिन्होंने शहादत दी, शहीद आजम भगत सिंह, सरदार करतार सिंह सराभा, शहीद उधम सिंह, शहीद सुखदेव, शहीद राजगुरु, उनका जो सपना था, जो आज़ाद भारत को जिस रूप में देखना चाहते थे, तो ये पूंजीपतियों की जो सरकार है ये नहीं कर सकती। गरीबों की सरकार आएगी तभी परिवर्तन होगा, क्योंकि उनको गरीबों की समस्याओं का पता है।
तो मैं भारत के वंचित समाज से निवेदन करता हूं कि मैं अकाउंट नंबर दूंगा, आप लोग आर्थिक मदद करें। अब समय आ गया है, इन ये जो सरकार है, तानाशाही सरकार है, इनके खिलाफ खुल के लड़ने का। तो आज 14 अप्रैल को ये ऐलान जंग हमारी शुरू होती है इस सरकार के खिलाफ, और ये आपके सहारे सहारे पे चलेगी मूवमेंट, गरीबों के सहारे सहारे पे। आप मदद कीजिए और इस आंदोलन को, अब ये आंदोलन तेजी से आगे बढ़ेगा। जय भीम, जय भारत, जय संविधान। और जैसा मैंने आपसे कहा, संविधान की रक्षा का संकल्प लेना पड़ेगा। आज आपको रक्षा का भी संकल्प लेना पड़ेगा और संविधान को लागू कराने का। बाबा साहब अंबेडकर यही चाहते थे कि भारतीय संविधान पूर्ण रूप से लागू हो, तो आपको इसका भी संकल्प लेना पड़ेगा आज। तो इसको खूब शेयर कर दें और तैयार हो जाएं परिवर्तन के आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए। परिवर्तन यात्रा की शुरुआत जो है पंचायत चुनाव के बाद होगी और इसकी मेरी इच्छा तो है भगवान वाल्मीकि तीर्थ अमृतसर से शुरू करने की। जैसा भी हमारी कार्यकारिणी का आदेश होगा मैं उसका पालन करूंगा। आप सबका मंगल हो। बाबा साहब अंबेडकर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks doctor बाबा साहब, आपने हमारे गुलामी के जीवन को काट दिया, आपने हमें अधिकार दिए, आपने ब्लू प्रिंट बना दिया, उसको उसको लागू हम लोग कराएंगे, ये नौजवान लोग। आपने हमें हमारे जानवरों के जीवन से हमें इंसानों का जीवन दिया और किसान आंदोलन को भी हमारा समर्थन है। मैं तो ये भी अपील करूंगा कि देश में जो आंदोलन चल रहे हैं वो संयुक्त रूप से एक, उनको एक छत्र के नीचे आ जाना चाहिए। जैसे किसान आंदोलन कर रहे हैं, नौजवान आंदोलन कर रहे हैं, बीमा कर्मी आंदोलन कर रहे हैं, बैंक कर्मी आंदोलन, ये देश को बचाने का आंदोलन है इस तानाशाही ताकतों के खिलाफ। एकजुट होकर लड़ेंगे तो जीतेंगे। जय भीम, जय भारत।